जैसा कि आपको पता है कि कोविड 19 महामारी की वजह से अन्य प्रदेशों से आए प्रवासी मजदूरों को क्वारंटाइन करने के लिए प्रदेश के कई parishadeey विद्यालयों को क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था, जिसके कारण शिक्षकों और शिक्षण संगठनों की मांग थी कि 1 जुलाई 2020 से स्कूल खुलने से पहले स्कूलों को सैनिटाइज किया जाए। शासन द्वारा तथ्य की गंभीरता को समझते हुए अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश सरकार रेणुका कुमार जी का एक पत्र 26 जून 2020 को सभी जनपदों के जिलाधिकारी महोदय को लिखा गया। आप पत्र देख सकते हैं। देखिए, इस पत्र का जो विषय है वो है बेसिक शिक्षा विभाग के महत्वपूर्ण कार्यों के संपादन हेतु parishadeey विद्यालयों को एक सात दो हज़ार बीस से खुलने से पूर्व सैनिटाइज किए जाने के संबंध में। जैसा कि आपको पता है कि माह जून और जुलाई में parishadeey विद्यालयों में कुछ महत्वपूर्ण कार्य होने हैं, जिसके संबंध में समस्त जिला अधिकारी महोदय को निर्देशित किया गया है कि विद्यालय खुलने से पहले स्कूलों को सैनिटाइज किया गया है। देखिए, इस पत्र में लिखा है, महोदय ऑब्लिक महोदया, आप अवगत हैं कि कोविड 19 वैश्विक महामारी के दृष्टिगत प्रदेश के समस्त parishadeey विद्यालय बंद चल रहे हैं। बेसिक शिक्षा विभाग के अति महत्वपूर्ण कार्यों के निस्तारण हेतु भारत सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग संबंधी जारी दिशा निर्देश को शत प्रतिशत पालन करते हुए जून के द्वितीय एवं तृतीय सप्ताह में प्रधानाध्यापक ऑब्लिक शिक्षकों से निम्नलिखित कार्यों को कराए जाने हेतु शासन के पत्र दिनांक दो छः दो हज़ार बीस के द्वारा ब्लॉक स्तर पर रोस्टर लगाते हुए आवश्यकता अनुसार विद्यालयों में भी उपस्थित रहने तथा रोस्टर के अनुसार प्रत्येक दिन सुबह की पाली में पाँच प्रधानाध्यापक, दोपहर की पाली में पाँच प्रधानाध्यापक ब्लॉक स्तर पर उपस्थित होकर कार्य पूर्ण करा-, कराने एवं किसी भी समय दो तीन से अधिक प्रधानाध्यापक का समूह ब्लॉक स्तर पर उपस्थित न हो तथा उपस्थित अध्यापकों द्वारा निम्नांकित कार्यों को पूर्ण कराने के निर्देश निर्गत किए गए हैं। देखिए, ये निर्देश पहले भी दिया जा चुका था कि कोविड 19 वैश्विक महामारी के दृष्टिगत स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को मध्याह्न भोजन और अन्य सुविधाओं को मुहैया करवाने के लिए जून के द्वितीय तृतीय सप्ताह में अध्यापकों से कुछ महत्वपूर्ण कार्य लिए जाने थे। इन कार्यों के सापेक्ष ये भी निर्देशित किया गया था कि बीआरसी पर सुबह और दोपहर की पाली में पाँच से अधिक प्रधानाध्यापक उपस्थित नहीं होंगे और डेटा फीडिंग संबंधित कार्यों को संपादित करेंगे। जो महत्वपूर्ण कार्य आगामी दिनों में parishadeey विद्यालयों के अध्यापकों द्वारा किए जाने वो इस प्रकार हैं। इसमें पहला है कि मध्याह्न भोजन योजना अंतर्गत, जिसके अंतर्गत विद्यालय में पढ़ने वाले सभी छात्र छात्राओं के अभिभावकों का खाता नंबर इकट्ठा करना है, उसकी एक सूची बनानी है जिसे संबंधित बीआरसी पर जमा करना है। दूसरा यूडाइस फीडिंग से संबंधित है। तीसरा मानव संपदा पोर्टल से संबंधित है। चौथा मिशन प्रेरणा के अंतर्गत ई पाठशाला से संबंधित है। पांचवा parishadeey विद्यालयों में ऑपरेशन कायाकल्प से संबंधित है। छठा दीक्षा ऐप से संबंधित है। सातवां शारदा कार्यक्रम से संबंधित है, जिसके अंतर्गत शैक्षिक सत्र 2020-21 में आउट ऑफ स्कूल बच्चों का चिन्हीकरण, पंजीकरण एवं नामांकन किया जाना है। आठवां समर्थ कार्यक्रम से संबंधित है, जिसके अंतर्गत समस्त दिव्यांग बच्चों की समावेशी शिक्षा के लिए विद्यालय खुलने पर स्पेशल एजुकेटर व फिजियोथेरेपिस्ट द्वारा गांव बस्ती मजरे में भ्रमण कर बच्चों का विवरण एकत्र करना और उनके वैयक्तिक शिक्षण की योजना बनाना है। इसमें नवा है विद्यालयों का संविलियन, दसवां है निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों का वितरण, ग्यारहवां निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण, बारह शिक्षकों की ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्य।
ये सभी कार्य आगामी दिनों में parishadeey विद्यालय के अध्यापकों द्वारा किए जाने हैं। उपरोक्त समस्त निर्देशों के अनुपालन हेतु शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश द्वारा भी दिनांक 22 जून 2020 को विस्तृत दिशा निर्देश निर्गत किए गए हैं, जो कि हम आपको पिछले वीडियोस में बता चुके हैं। इसमें आगे लिखा है कि कोविड 19 वैश्विक महामारी के दृष्टिगत प्रदेश के समस्त parishadeey विद्यालयों को बंद कराया गया था और इन विद्यालयों में से जनपद के कुछ विद्यालयों को क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था, जिनमें प्रवासी श्रमिक मजदूरों को क्वारंटाइन किया गया था। parishadeey विद्यालयों में बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर को सैनिटाइज कराए जाने के उपरांत ही अपनी देखरेख में विद्यालय को 1 जुलाई 2020 से खुलवाया जाए, ताकि विद्यालयों में उक्त प्रस्तर एक में उल्लिखित कार्यों के निष्पादन हेतु उपस्थित शिक्षकों को कोविड 19 वैश्विक महामारी के संक्रमण से बचाया जा सके। उपरोक्त जिन भी कार्यों को अध्यापकों द्वारा किया जाना है, उनकी सुरक्षा को दृष्टिगत रखते हुए प्रदेश के समस्त जिला अधिकारियों को ये निर्देशित किया गया है कि 1 जुलाई 2020 से पहले सभी स्कूलों को सैनिटाइज कर दिया जाए। इसी प्रकार अंत में लिखा है कि इस संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि उक्त निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित करने का कष्ट करें। निश्चित तौर पर सभी parishadeey विद्यालयों में पढ़ाने वाले अध्यापकों के लिए ये एक अच्छी खबर है, क्योंकि सरकार की इस पहल से सभी अध्यापक इस वायरस के संक्रमण से बच सकते हैं। आपसे निवेदन है कि विभाग से संबंधित सभी सूचनाओं को ससमय प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक भी जरूर करें, अपने साथियों के साथ में इसे शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।